हे गाइस, देखिए आज मैं आपको Tata group का एक ऐसा स्टॉक बताना चाहता हूँ जो लगभग आपको 2030 तक आपको बड़ा पैसा बना के दे सकता है। हाल फिलहाल में आप कभी भी बेचने की कोशिश मत करो। खबर बहुत अच्छी है, टारगेट भी बहुत अच्छा है, सही है, खबर बहुत अच्छी है और टारगेट भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप ये स्टॉक को अगर आप अभी बेच देते हो या मान लीजिए एक साल दो साल में अगर आप बेच देते हो तो आपको कुछ ज़्यादा बड़ा मुनाफा देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर 2030 तक रुक जाते हो तो याद रखिए लाखों रुपए आपके लिए कुछ भी नहीं होगा। ये काफ़ी छोटा अमाउंट होगा आपके लिए, इतना बड़ा आप हो जाओगे, सही है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि कभी भी लोन लेके आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। कोई कुछ भी बोले लेकिन आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना है जब तक आप अपने आंखों से देख नहीं लगते कि वो प्रोडक्ट सही है या फिर गलत है करके। तो Tata group का ये एक ऐसा शेयर है जो गिरावट के बाद लोगों का पैसा जो है 400% का रिटर्न दिया। सोचो चार गुना आपका पैसा जो है आराम से कर दिया, इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है। लेकिन आने वाले दिन में ये स्टॉक आपको कितना बड़ा, बड़ा रिटर्न दे सकता है वो मतलब हम कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, अंदाज़ा नहीं है। जिस तरीके से ये शेयर भागता जा रहा भागता जा रहा करके, इस वजह से मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो कौन सी कंपनी है भाई, तो सबसे पहले उससे पहले देख लीजिए इसका चार्ट पैटर्न देख के ही आपको अंदाज़ा हो जाएगा कौन सी कंपनी। आप देख सकते हो कंपनी जिस तरीके से भी भागना स्टार्ट करी ना, इस लेवल को मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में ये टच कर देगा, इसमें कोई बड़ी बात होगी नहीं, इस कंपनी के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं होगी। और इसीलिए प्रमोटर्स ने भी हिस्सेदारी बढ़ा दी है। देखो मैं आपको बताता हूँ, प्रमोटर्स को पहले से पता होता है कि कंपनी में क्या हलचल होने वाली है या मतलब क्या नहीं होने वाली है करके, प्रमोटर्स को पहले से पता होता है। तो प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बढ़ा रखी है लगभग 4.02% के आसपास। देखो भाई ये 4% का मतलब आपको क्या लगता है, हज़ार दो हज़ार शेयर की बात की जा रही है, लाखों की बात की जाती है, सोचो। और जो इन्वेस्टमेंट होता है वो करोड़ों का होता है। 4% काफ़ी बड़ा होता है भाई, काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है। और प्रमोटर्स के पास देखो, Tata group में प्रमोटर्स के पास अगर हिस्सेदारी बढ़ती है या घटती है उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं होती है। वैसे भी Tata group किसकी कंपनी है भाई, किसकी कंपनी है? पब्लिक की कंपनी है। पब्लिक मतलब आपकी कंपनी है भाई, सही है। ये रतन टाटा जी का कंपनी थोड़ी है, है कि नहीं? जो भी काम करते हैं रतन टाटा जी, ये केवल पब्लिक और पब्लिक के बेनिफिट के लिए किया जाता है। अगर कल के डेट में यहाँ पर शेयर होल्डिंग अगर घटाई जाती है तो इतना याद रखिएगा, ये जो होल्डिंग वगैरह होगा ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को दिया जाएगा या जो भी यहाँ पर एम्प्लॉय वगैरह होंगे उनको दिया जाएगा, लेकिन रतन टाटा कभी अपने नाम नहीं करेंगे। मतलब यहाँ पर होल्डिंग बढ़ाई गई या घटाई गई उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन फिर भी देख सकते हैं फॉरेन वाले और डोमेस्टिक वाले ने यहाँ पर कितना बड़ा माल उठा रखा है। यहाँ पर देख सकते हैं लगभग 25 या 28% के आसपास इन्होंने माल उठा रखा है। एक तो ऐसा टाइम आ चुका था जहाँ पर फॉरेन वालों के पास 20% था, डोमेस्टिक वालों के पास 15% के आसपास था। और कंपनी का रेवेन्यू जो है लगभग देख सकते हैं पिछले 2-3 क्वार्टर से बढ़ता जा रहा है। जैसे ही खबर आई है इलेक्ट्रिक व्हीकल, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल की जैसी खबर आई है भाई उसका रेवेन्यू देख सकते हो मतलब बढ़ता ही बढ़ता जा रहा, बढ़ता ही बढ़ता जा रहा। ये देखो कोविड के बाद जो गिरावट देखने को मिली थी, ये गिरावट, और गिरावट के बाद कंपनी ने जिस तरीके से बाउंस बैक मारा बहुत बहुत सही है। अगर मैं इसको आपको दिखाऊं तो कितना था पहले, ये thirty one thousand nine hundred eighty three मतलब 32,000 के आसपास। फिर यहाँ पर कितना हो चुका था, थर्टी वन, थर्टी से कितना हो चुका था, 50 हो चुका था, 53, 50 से कितना हो चुका है आज के रेट में यहाँ पर देख सकते हो 75, मतलब 30 से अगर हम देखते हैं तो कंपनी ने अपने आप को डबल करने की कोशिश की है।
वो भी केवल क्वार्टर ऑन क्वार्टर से। तो कंपनी का रेवेन्यू बहुत तेज़ी से बढ़ता हुआ नजर आया भाई, बहुत तेज़ी से। और लोग यहाँ पर देखिए बेचने के लिए रेडी नहीं है, लोग आजकल के डेट में भी यहाँ पर खरीदना ही चाहते हैं। और लगभग 76% लोगों का मानना है कि लगभग ये स्टॉक को प्लस में ही रहना चाहिए, मतलब बाय करके ही चलना चाहिए, बेचना नहीं चाहिए, सेल नहीं करना चाहिए भाई स्टॉक को। तो मैं किस कंपनी की बात कर रहा हूँ जो लगभग सिक्सटी रुपीज़ के आसपास हुआ करता था, आज देख सकते हैं थ्री फिफ्टी सेवन का हाईएस्ट था। तो टाटा मोटर, भाई टाटा मोटर में यहाँ पर अगर आप देखो जो खबर आई है एक दिन पहले आपको बताया जा रहा टाटा मोटर में कि लगभग टाटा मोटर अभी फोर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास जाने की कोशिश करेगा। सोच लो एक बार, फोर हंड्रेड रुपीज़ का अभी टारगेट दिया जा रहा। और भाई ये स्टॉक रुका ही कब है, चल ही रहा है, केवल चल रहा है, केवल चल रहा है, प्रॉफिट पर प्रॉफिट दिया जा रहा है। फोर हंड्रेड परसेंट का रिटर्न दे डाला, मतलब सबसे ज़्यादा रिटर्न देने वाली अगर कोई कंपनी अगर आप देखोगे ऑटो सेक्टर या किसी भी सेक्टर में, तो मुझे लगता है कि, आ, टाटा मोटर ही दिया है। और ऊपर से अभी ये जो टारगेट दिया जा रहा है फोर हंड्रेड का, भाई ये किसके बेसिस पे दिया जा रहा है इतना बड़ा टारगेट? तो ये केवल मुझे लगता है कि केवल इलेक्ट्रिक व्हीकल के दम पे ही दिया जा रहा है, क्योंकि आने वाले दिनों में टाटा जो है टेस्ला को क्या करेगा, कॉम्पिटिट करेगा। सही है, सोच लो टेस्ला के साथ जो है इसका कंपटीशन होने वाला, और टेस्ला और टाटा में कोई फ़र्क नहीं है, दोनों एक दूसरे के लिए बहुत बड़े कंपटीशन है भाई। सोच लो, ऐसे नहीं कि टाटा बहुत छोटा है और टेस्ला जो है वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन में आता है, बिल्कुल नहीं। हालांकि उल्टा है, यहाँ पर टाटा भी वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन में आते हैं, सही है, वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन में आते हैं। हालांकि पेपर पे वो नोट नहीं है, लेकिन मेंटली आते हैं वो भाई, सही है, मेंटली आते हैं। तो ये जो 400 का टारगेट है, मुझे लगता है ये बहुत बड़ा टारगेट है भाई। सोचो क्यों शेयर भागता जा रहा, अभी भी 400 का टारगेट दिया जा रहा। और जिस दिन कंपनी ये डेट फ्री हो गया ना, और ये शेयर का 52 वीक हाई कितना है, लगभग 600 के आसपास, तो बस 200 रुपीज़ के आसपास आपको जो डिफरेंस देखने को मिलेगा ना, ये डिफरेंस भी आपको पूरा होते हुए दिख जाएगा। लेकिन इसके लिए थोड़ा सा आपको सब्र रखना पड़ेगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड है आप कितना पेशेंस रख सकते हो अपने पास। राकेश झुनझुनवाला ने तो यहाँ पर करोड़ों शेयर खरीद रखे हैं। और जो कंपनी का इनकम है यहाँ पर देख सकते हैं, आपको बताया जा रहा कंपनी का, देखो भाई सही से ये देख लीजिए, कंपनी का जो इनकम है यहाँ पर देख सकते हैं करोड़ में आपको बताया जा रहा अप फोर्टी पॉइंट नाइन नाइन, मतलब फोर्टी वन परसेंट जो है कंपनी का इनकम बढ़ चुका है। सोचो फोर्टी वन परसेंट मतलब फोर्टी परसेंट कंपनी का इनकम बढ़ चुका है, ये एक बहुत बड़ी चीज़ होगी भाई अपने आप में। और टाटा का जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है वो भी बहुत ज़्यादा आ रहा, देख सकते हैं निक्सॉन हो, टेगोर हो, या उसके बाद एक्स यू वी हो, वो भी बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर देख सकते हैं। इलेक्ट्रिक मॉडल का पहले तो देख सकते हैं ये है, ये अभी चल रहा है। उसके बाद देख सकते हैं न्यू जनरेशन का जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है ये देख सकते हैं, ये थोड़ा अलग टाइप का दिखने में लग रहा है कि नहीं है। तो ये न्यू जनरेशन का, ये अभी तक आया नहीं है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ इलेक्ट्रिक व्हीकल बहुत ज़्यादा जो है डिमांड क्रिएट करेगा ऑल ओवर इंडिया में, क्या ऑल ओवर वर्ल्ड में आपको ज़्यादा डिमांड क्रिएट करते हुए नजर आ जाएगा। और इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि भाई 2030 का मैंने टाइम क्यों लिया आपसे, क्योंकि यहाँ पर आपको बताया जा रहा जैगवार लैंड रोवर जो टाटा के बहुत बड़े बड़े ब्रांड हैं, बहुत बड़े बड़े ब्रांड है, जो हमारे देश के बाहर बहुत मतलब इसका डिमांड है भाई, बहुत ज़्यादा डिमांड है। वो बोल रहा है यहाँ पर कि जैगवार लैंड रोवर जो भी है सेज इट्स बताया जा रहा है कि जितने भी ये लग्जरी ब्रांड है लग्जरीज मतलब यहाँ इस आ, लोग इसको जो है ज़्यादातर पैसा पे करते हैं केवल ब्रांड के नाम पे। और ये क्या होने वाला है देख सकते हैं will be all electric by 2025 सोचो तो टाटा के जितने लग्जरियस वाले हैं वो भी इलेक्ट्रिक बन जाएंगे 2025 तक। तो टाटा मोटर जैसे स्टॉक को अगर आप पाँच से दस साल होल्ड कर लोगे तो भाई आप कहाँ रहोगे, मतलब खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, ऐसा मानो। तो अगर आपके पास पेशेंस है तो पैसा बनाने का मौका तो है, पैसा बनाने का मौका तो है। तो देखो पहले पेट्रोल के ऊपर चलती थी तो कोई ऐसा पॉजिटिव खबर नहीं था। अब पेट्रोल से है क्या कि भाई अब इलेक्ट्रिक के ऊपर आने वाला है, मतलब अगर आपके पास कार है भी तो वो वेस्ट हो जाएगा, क्योंकि आप उसको ज़्यादा दिन तक चला नहीं पाओगे। बीस साल अगर आप चलाना चाहते हो तो नहीं चला पाओगे, क्योंकि वहाँ पर जो है टाइम चेंज हो जाएगा। और ज़्यादा अगर मान लीजिए इलेक्ट्रिक व्हीकल आ चुका है, अगर फिर भी आप पेट्रोल यूज़ कर रहे हो तो गवर्नमेंट आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स करेगी, पेट्रोल का दाम बढ़ा देगी और उसका प्राइस भी बढ़ा देगी कार वगैरह का, और इलेक्ट्रिक वाले को रिबेट देगी, डिस्काउंट देगी, काफ़ी ज़्यादा जो है उनको स्कीम वगैरह टाइप से बेनिफिट देने की कोशिश की जाएगी। और पेट्रोल वाले को कई बार मतलब कि बोला जाएगा कि भाई अब तुम इलेक्ट्रिक में आ जाओ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और लैंड रोवर देख सकते हैं भाई, लैंड रोवर जैगवार जैसे बहुत बड़े बड़े ब्रांड है, वो भी देखिए यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि इलेक्ट्रिक के लिए देख सकते हैं सभी जो है इलेक्ट्रिक के लिए कन्वर्ट होने की शुरू कर रही है यहाँ पर। और इलेक्ट्रिक व्हीकल का सेल्स बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है भाई, बहुत तेज़ी से। यहाँ पर देखिए 2010 था, कुछ भी नहीं था, 2010 में कुछ भी नहीं था, कुछ का मतलब चींटी भी नहीं था वहाँ पर। 2011 आया तो देख सकते हैं लगभग थोड़ा सा बढ़ा, 2012 में भी बढ़ा, 2003 आज के डेट में देखोगे 13, 14, 15, 17 और लास्ट में अगर 19 देखना चाहते हो तो कहाँ तक ये बढ़ चुका है देख सकते हो। इलेक्ट्रिक व्हीकल कहाँ तक बढ़ चुका है भाई, अगर आप देखो तो बहुत स्पीड से बढ़ा भाई। ग्रोथ, ग्रोथ देखो, ग्रोथ देखो कितनी स्पीड से ये बढ़ा है। हालांकि 2019 में आपको गिरावट देखने को मिली, कोई टेंशन की बात नहीं है, लेकिन 2025 तक ये ग्राफ जो है मैं आपको बोल देता हूँ ऐसे भागते हुए नजर आएगा, देखिएगा ऐसे ऐसे भागते हुए नजर आएगा। और ये जो टाइम रहेगा ना हमारे लिए बहुत अहम लेवल होगा ये टाइम। ये टाइम में अगर हम छोड़ देंगे तो ऐसे स्टॉक हमें कभी भी पैसा बना के नहीं देंगे। अभी ये इस तरीके से ग्रो कर रहे हैं, सोचो यहाँ जो ये जो मूवमेंट है इतना दूर, इसको पकड़ना जरूरी है भाई। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है बहुत तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ बिहार, बिहार में इलेक्ट्रिक बसेस आ चुके हैं भाई, इलेक्ट्रिक बसेस आ चुके हैं बिहार। सोचो मतलब वहाँ पर देखो, बिहार में जाके देखो उतने ज़्यादा इंडस्ट्री वगैरह नहीं देखने को मिलेगी, उतना ज़्यादा इकोनॉमिकल आपको मजबूत नहीं देखने को मिलेगी। सोचो ऐसी जगह में मतलब कि सोचो छोटे छोटे जगह से हमारे गवर्नमेंट जो है हर जगह फोकस कर रही है। और उसके बाद दिल्ली वगैरह देखना चाहते हो, चार्जिंग स्टेशन लगाने के लिए भी स्टार्ट हो चुका है भाई। प्राइवेट वाले आपको पेट्रोल के लिए कि पेट्रोल पंप किसका होता था, गवर्नमेंट का ना, चार्जिंग स्टेशन लगाने के लिए गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है।
और गवर्नमेंट ने तो पहले भी प्लान कर रखा है, देखो गवर्नमेंट का प्लानिंग चल रहा, लगभग यहाँ पर बताया जा रहा है government plan to setup sixty nine thousand electric vehicle charging station. भाई जितना आपने पेट्रोल पंप नहीं देखा होगा आज तक, उससे ज़्यादा ये बताया जा रहा है सिक्सटी नाइन थाउजेंड, उससे ज़्यादा है। गवर्नमेंट प्लान तो कर रही है, एक बार करने तो दो, बन गया तो पैसा तो आराम से बनता हुआ नजर आएगा। बाकी आपके ऊपर डिपेंड है भाई आप क्या सोचते हो, क्योंकि टाटा मोटर्स जल्दी डेट फ्री भी होने वाला है और इसका जो है बिजनेस बहुत जल्दी स्केल अप भी होने वाला। सही है, तो एक बार देख लो अपने हिसाब से। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हैं तो एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हैं, देख सकते हैं number one stock brokerage house आपको बताया जा रहा है। और आपको अपना डीमेट अकाउंट वहाँ पर ही ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सेफ्टी देखने को मिले। ऐसा ना भाई कि कार्वी ब्रोकरेज जैसा आपका पैसा कोई भी लेके भाग जाए, तो ऐसे जगह डीमेट अकाउंट ओपन करें जैसे एंजल हो, कोटक हो, जहाँ पर आपको सेफ्टी देखने को मिलेगा। एंजल में यहाँ पर देख सकते हैं लगभग N S C, B S C और म्यूचुअल फंड, यहाँ जो भी अगर चाहो तो आप माल वगैरह खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो चार्जेस वगैरह डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में, डिलीवरी चार्जेस बिल्कुल फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, नहीं बेचना है, इंट्राडे फ्यूचर ऑप्शन, ये सब आपको बताया जाता है। तो ये आपको ग्रुप में भी फ्री में ऐड किया जाता है, ये एंजल वाले आपको ऐड करते हैं। बस डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से जाकर आपको अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना है और मिनटों में आपका डीमेट अकाउंट ओपन हो भी जाता है भाई।